जय हिंद, वंदे मातरम। मैं सुबूही खान। सिविल लॉज, यानी कि शादी, ब्याह, विरासत, ज़मीन, जायदाद, संरक्षण, प्रतिपालन या फिर गोद लेने के कानून आदि। आजकल ये सवाल उठ रहा है कि हमारे देश में एक यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए, यानी कि आप किसी भी पंथ, किसी भी मज़हब, किसी भी जाति के हों, एक समान सिविल कानून सबके ऊपर लागू होना चाहिए। लेकिन कुछ लोगों ने समाज में ये अफवाह उड़ानी शुरू कर दी है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड मुसलमानों के खिलाफ है। मैं सर्वोच्च न्यायालय में अधिवक्ता हूँ, एक सामाजिक कार्यकर्ता हूँ और इत्तेफाक से मज़हब से मुसलमान भी हूँ। तो मैं इस विषय को क्लियर करने के लिए आप लोगों के सामने इसलिए मौजूद हुई हूँ क्योंकि मैं ये मानती हूँ कि मुसलमान समाज को यूनिफॉर्म सिविल कोड की आज सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। मैं आपको कुछ उदाहरण देकर ये बात समझाने की कोशिश करूँगी। हम लोग राष्ट्र जागरण अभियान नाम से एक अभियान चला रहे हैं जिसमें हम भारत प्रवास पर हैं। उस अभियान में प्रवास करते हुए हम लोग हैदराबाद पहुँचे। वहाँ हमें जाकर पता चला कि हैदराबाद में आज भी अरब से सत्तर सत्तर अस्सी अस्सी साल के बूढ़े शेख आकर बारह बारह साल की बच्चियों के साथ निकाह करते हैं। उसको नाम दिया है मिसियार मैरिज, यानी कि ट्रैवलर्स मैरिज। जब तक उनकी यात्रा चलती है तब तक वो निकाह चलता है, जब वो यात्रा ख़त्म हो जाती है तो निकाह की एक्सपायरी डेट आ जाती है। एक छोटी सी बच्ची का शारीरिक शोषण करके, दुष्कर्म करके ये शेख अपने देश चले जाते हैं और बोलते हैं कि इसकी इजाज़त उनको शरिया देता है। आज भी मुसलमान समाज में पुरुष बहुविवाह करते हैं। अपनी बीवी के होते हुए, अपनी बीवी की मौजूदगी में दूसरी बीवी लाते हैं। आप सोचिए कि एक महिला का शारीरिक, मानसिक, मनोवैज्ञानिक, आर्थिक हर तरह का शोषण करके ये पुरुष बच के निकल जाते हैं शरिया लॉ की आड़ लेकर। छोटी छोटी बच्चियों के साथ, बारह-बारह साल की बच्चियों के साथ किसी भी उम्र का कोई व्यक्ति, जवान हो, बूढ़ा हो, निकाह कर सकता है। यह बोलकर कि शरिया में 12 साल की बच्चियों के साथ निकाह जायज़ है। जब कोई बच्ची प्यूबर्टी अटेन कर लेती है, उसको पीरियड्स शुरू हो जाते हैं, तो शरिया के मुताबिक उसके साथ निकाह किया जा सकता है। ऐसा इन लोगों का मानना है। एक होता है अडॉप्शन, यानी गोद लेने का कानून। मुसलमान समाज में गोद लेने का भी कोई अधिकार नहीं है। अगर कोई मुसलमान महिला किसी भी कारणवश बच्चा पैदा नहीं कर पाती है तो उसको यह अधिकार नहीं है कि वो अपने देश की अडॉप्शन लॉज का इस्तेमाल करते हुए कोई बच्चा गोद ले ले।
क्योंकि उस महिला के बच्चा पैदा ना कर पाने की स्थिति, उसकी वो एक दुखद स्थिति भी मौका देती है एक मुसलमान पुरुष को कि वो दूसरा निकाह कर सके इस बात पर कि तुम तो मुझे बच्चा नहीं दे सकती हो तो मैं दूसरी शादी करके मुझे बच्चा चाहिए। गोद लेने का भी अधिकार एक मुसलमान महिला के पास नहीं है। Then guardianship laws, यानी कि सरपरस्ती, संरक्षण के जो कानून होते हैं देश में, वो भी मुसलमानों के ऊपर अप्लाई नहीं होते हैं। एक मेरे पास अभी कुछ दिन पहले केस आया, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि एक महिला के पुरुष की हस्बैंड की डेथ हो गई। उसकी डेथ के बाद ससुराल वालों ने घर से निकाल दिया, उसको बच्चे नहीं दिए। ये कहकर कि शरिया के हिसाब से, मुस्लिम लॉ के हिसाब से माँ जो होती है वो नेचुरल गार्जियन नहीं होती है बच्चे की। अगर फादर की किसी कारणवश डेथ हो गई है तो उस बच्चे की गार्जियनशिप ससुराल वालों के पास जाएगी। तुम कौन? तुम तो कुछ हो ही नहीं। ऐसा बोलकर उस महिला को घर से निकाल दिया गया। ये उदाहरण मैं आपको इसलिए दे रही हूँ कि जो भी मुस्लिम समाज के पढ़े लिखे लोग हैं, मुसलमान समाज के जो रैशनल लोग हैं, सोचने समझने वाले लोग हैं, या जो पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते पर चलना चाहते हैं, वो लोग मनन करें, अपने आप से सवाल करें कि प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महिलाओं के अधिकारों की बात करते थे। उनके समय में अरब में छोटी छोटी बच्चियों को पैदा होते ही दफना दिया जाता था। उन्होंने उन बच्चियों को बचाने के लिए कहना शुरू करा कि जिसके घर में बेटी पैदा हुई है उसको अल्लाह ने अपना सलाम भेजा है। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी बीबी फातिमा के आते ही उनके सम्मान में खड़े हो जाया करते थे। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो पहली शादी करी वो अपने से बड़ी उम्र की महिला से करी, एक विधवा महिला से करी, एक बिजनेस वुमन से करी जो तिजारत करती थी। कोई नकाब पोश या अपना चेहरा ढक के चार दीवारी में बैठी हुई किसी महिला से उन्होंने निकाह नहीं किया था। तो हमारे प्रॉफिट हमें महिलाओं का सम्मान करना सिखा कर गए हैं। प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर के काम खुद करते थे, खाना खुद बनाते थे, कपड़े खुद धोते थे, घर के सारे बेसिक काम खुद करते थे। उनके रास्ते पर चलने वाले हम लोग, हमने महिलाओं को एक सेक्सुअल कमोडिटी बना दिया है। इस्लामिक समाज के, मुसलमान समाज के सारे अपराध महिलाओं के और छोटी छोटी बच्चियों के साथ होते हैं। और अगर उनके फेवर में कोई कानून आ रहा है तो हम उसका भी विरोध करने के लिए खड़े हो जाते हैं। हम क्या कर रहे हैं? मैं अपील करना चाहती हूँ इस्लामिक समाज के जितने भी समझदार लोग हैं, ठीक है आपकी नाराजगी किसी व्यक्ति, किसी संगठन या किसी पार्टी से हो सकती है, लेकिन उन छोटी छोटी बच्चियों की तरफ देखिए जो अपनी सुरक्षा के लिए, अपने सम्मान के लिए, अपने भविष्य के लिए हमारी तरफ देख रही हैं। हम समझदार हैं, हम पढ़े लिखे हैं, हम उनको इस दलदल से निकाल सकते हैं। कृपया यूनिफॉर्म सिविल कोड का साथ दीजिए और इन बच्चियों का हाथ पकड़ के इनको इस गंदे दलदल से बाहर निकालने में सहयोग करिए। जय हिंद, वंदे मातरम।